नमस्कार दोस्तों, Yummy India's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ mutton biryani की recipe शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं। इस बिरयानी में खास बात यह है कि जो मटन है बहुत ही अच्छी तरीके से गला हुआ है। इसे खाते ही आराम से मुंह में घुल जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले mutton biryani बनाने के लिए हमें चाहिए मटन। मैंने यहाँ पे तीन सौ ग्राम मटन लिया है। इसे मैंने पानी में अच्छे से दो बार धो के साइड में रख लिया है। मैंने यहाँ पे लिया है डेढ़ कप basmati Rice यानी कि तीन सौ पचहत्तर ग्राम। इसे मैंने पानी में दो बार अच्छे से धो लिया है और इसे हम पानी में भिगो के रखेंगे आधे घंटे के लिए। सबसे पहले हम कुकर गरम करेंगे। उसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। तेल गरम हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। सबसे पहले डालेंगे एक तेज पत्ता, दो खड़ी लाल मिर्च, एक दालचीनी, चार से पांच लौंग, चार से पांच काली मिर्च और दो क्रश की हुई छोटी हरी इलायची। इसे हम थर्टी सेकेंड के लिए तेल में फ्राई करेंगे ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से फ्राई हो जाएं। फिर इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ। प्याज को हम हल्का सुनहरा होने तक तेल में फ्राई करेंगे। प्याज को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि जो प्याज है वो जले नहीं, और इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे जब तक कि ये हल्के सुनहरे ना हो जाएं। आप देख सकते हैं प्याज जो है हल्का सुनहरा हो गया है। अब इसमें डालेंगे मटन तीन सौ ग्राम। मटन को हम अच्छे से प्याज में मिला लेंगे और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट तक प्याज के साथ पका लेंगे। चार से पाँच मिनट के बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। फिर इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और स्वाद के अनुसार, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और फिर डालेंगे एक बड़ा चम्मच मटन मसाला। मसाले को हम अच्छे से मटन में मिला लेंगे और मसाले को हम मटन के साथ दस मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि जो मसालों का कच्चापन है वो निकल जाए। इसके ऊपर हम ढक्कन रख के इसे दस मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे और इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद इसे हम चला लेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा दो बड़ा चम्मच पानी, इसे मिला लेंगे।
और इसे हम पाँच मिनट और पकने देंगे। टोटल दस मिनट ही इसे पकाना है मीडियम फ्लेम पे। इसे हम फिर से ढक देंगे, पाँच मिनट और पकाएंगे। टोटल हमें दस मिनट तक इसे भूनना है तेल में। दस मिनट हो गया है, ढक्कन को हटा देंगे। आप देख सकते हैं मटन ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, मतलब कि जो मटन है वो अच्छे से भुन चुका है। इसे हम मिला लेंगे और फिर इसमें डालेंगे एक कप पानी यानी कि ढाई सौ एम एल। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम ढक्कन लगा देंगे, अच्छे से बंद कर देंगे इसे।
मटन को हमें बीस से पच्चीस मिनट तक घड़ी देखकर लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देना है।
अब हम एक पतीला लेंगे, उसमें हम डालेंगे डेढ़ लीटर पानी और पानी को हम हाई फ्लेम पे बॉईल होने देंगे। एक छोटे से बाउल में हम तीन बड़ा चम्मच दूध लेंगे और उसमें हम डाल देंगे एक चुटकी सैफरॉन यानी केसर और इसे हम दूध में भिगो के दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। पानी को जल्दी बॉईल करने के लिए उसे ढक दीजिए ताकि जो पॉइन है पानी है वो जल्दी बॉईल हो जाएगा।
पानी बॉईल हो गया है, गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। फिर इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता,
आधा छोटा चम्मच जीरा, फिर इसमें डालेंगे भिगोया हुआ basmati Rice, उसका पानी हमने निकाल लिया है। फिर इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। चावल में नमक डालने का यही सही टाइम होता है।
नमक हमें उतना ही डालना है कि जो पानी है वो नमकीन लगे।
मिनट तक पकाएंगे। इसे हमें सिर्फ पचहत्तर परसेंट ही कुक करना है, हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है।
चावल को हम हल्के हाथों से इस तरह से चला लेंगे ताकि जो चावल हैं वो टूटे नहीं।
राइस को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाना है।
चावल को हम बीच में हल्के हाथों से स्टेयर कर लेंगे इस तरह से।
पाँच मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं चावल जो है वो लंबे हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चावल को हम छन्नी से छान लेंगे स्ट्रेनर से, नहीं तो चावल है वो ओवर कुक हो जाएंगे गर्म पानी में। चावल को हमने कोलैंडर में छान लिया है इस तरह से। अब चावल को हम साइड में रख देंगे।
बीस से पच्चीस मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ढक्कन को हम दस से पंद्रह मिनट के बाद खोलेंगे।
आप देख सकते हैं मटन जो है बहुत ही बढ़िया से पक चुका है, ये देखिए। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। मैंने यहाँ पे मिट्टी का बर्तन लिया है, आप कोई बड़ा पतीला यूज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी, इस तरह से इसे स्प्रेड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे जो हमने मटन बनाया है उसकी आधी क्वांटिटी मटन हम इसमें डाल देंगे। इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे बर्तन में। अब इसमें डालेंगे राइस, आधी क्वांटिटी राइस भी डाल देंगे इसमें अच्छे से स्प्रेड करके। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच बिरयानी मसाला। फिर इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ प्याज। मैंने एक बड़े प्याज को लंबा लंबा काट लिया था, उसे हमने सुनहरा फ्राई कर लिया है। आधी क्वांटिटी हम फ्राइड प्याज की इसके ऊपर डाल देंगे। और फिर इसके ऊपर हम रख देंगे दो स्लिट ग्रीन चिली। और मैंने एक टमाटर लिया था, उसे स्लाइस करके आधी क्वांटिटी डाल देंगे इसमें। अब इसके ऊपर से हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच कटा हुआ धनिया पत्ती और एक बड़ा चम्मच कटा हुआ पुदीना। और इसमें हम डालेंगे आधी क्वांटिटी saffron milk की। और इसके ऊपर से हम डाल देंगे वन पिंच रेड कलर। अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे पास था तो मैंने डाल दिया।
अब हम सेम प्रोसीजर को रिपीट करेंगे। अब इसमें डालेंगे बचा हुआ मटन मसाला, उसके बाद इस पर डालेंगे बचा हुआ राइस, जितना राइस बचा हुआ है सब इस पर डाल देंगे। और इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर जो आधे बचा हुआ था, वन फोर टीस्पून बिरयानी मसाला, बाकी बचा हुआ फ्राई किया हुआ अनियन, एक स्लिट की हुई ग्रीन चिल्ली, एक बड़ा चम्मच कटा हुआ धनिया पत्ता। फिर इसमें डालेंगे बचा हुआ केसर का दूध, वन पिंच फूड कलर, ये ऑप्शनल है। फिर इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। उसके बाद हम कुकर में दो से तीन बड़ा चम्मच पानी डालेंगे और जो भी मसाला कुकर में लगा हुआ है उसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम डाल देंगे राइस के ऊपर।
अब हम एक प्लेट लेंगे, उसे हम कपड़े से कवर कर देंगे और इसे हम ढक देंगे बिरयानी को अच्छे से, और इसे हम लो फ्लेम पे दस मिनट तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है।
दस मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ढक्कन को हम पाँच से दस मिनट के बाद हटाएंगे। दस मिनट के बाद हमने ढक्कन को हटा दिया है। आप देख सकते हैं बिरयानी बहुत ही लजीज लग रही है। अब हम इसे दिखाते हैं आपको। ये देखिए कितनी बढ़िया बिरयानी लग रही है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल Yummy India's Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। साथ ही साथ आप हमें सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, जिसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंग्रेडिएंट की लिस्ट हमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्विंग के बाद इसे धनिया पत्ती से गार्निश कर दीजिए और इसे आप रायता और पापड़ के साथ सर्व कीजिए। सभी को ये बिरयानी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो इंग्लिश में देखना है तो हमारे English channel Yummy India's Kitchen English को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर मिलेंगे एक और नए मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and happy cooking.